प्रियशृताओं, सवालों को पूछने की आपकी इच्छा को हम समझते हैं, लेकिन आप हम बस एक अंतिम सवाल लेंगे. हलो सद्गुरू, सबसे पहले नमस्कारम. मैं जन्म से हिंदू हूँ, मैंने इसे चुना नहीं है. तो बुन्यादी रूप से मैं धर्म के मामले में एक शंकालू प्रकार का व्यक्ती हूँ. तो मेरा सवाल ये है कि सोशल मीडिया या दैनिक जीवन में हम सभी हर जगा एक बात सुनते हैं कि हमारा धर्म खत्रे में हैं. सबसे पहले तो ये सवाल मेरे दिमाग में बच्पन से आता रहा है कि धर्म क्या है और दूसरी चीज ये किस तरह खत्रे में हैं और क्या धर्म को अपनाना वाकई ज़रूरी है? देखिए, मैं कुछ मिनट लूँगा, उसने एक सवाल पूछा है. देखिए, मैं चाहता हूँ कि आप इस राष्ट्र के अतीत में देखें कि इस राष्ट्र का संदर्व क्या है? अगर आप इस देश के इतिहास पर नजर डालें, तो एक समय ऐसा था जब यहाँ पर दो सो से अधिक राजनीति के काईयां थी. मेरा मतलब है राजा, छोटे राज्जे, बड़े समराज्जे. कभी कबार कुछ राजा आए और इनको जीत कर एक बड़ा समराज्जे कायम किया. कभी कबार यह छोटे हिस्सों में बढ़ गया. मूल रूप से यह 100 से 200 राष्ट्रों का समूँ था. एक ही जमीनी हिस्से में स्थित था, जिसे आज हम भारतिय उपमहद्वीब कहते हैं. लेकिन हला कि बहुत सारे राजनीतिक राष्ट्र थे, बाहर के लोग इस जमीन को हमेशा हिंदुस्तान कहते थे. है ना? आज भी अगर आप अरब में जाएं, जैसे लेबनन और जॉर्डन या ऐसे स्थानों पर, आपको लेबनन में हजारों ऐसी औरते मिलेंगी, जो आज भी हिंद नाम लेती हैं. ये एक नाम है, क्योंकि उनकी भाषा में हिंद का अर्थ है भारत. मैंने उनसे पुछा, पहली बार जब मैं गया, मुझे आश्यर हुआ, आप इंडिया नाम क्यूं ले रही हैं? मेरा मतलब है लेबनन में आप भारती क्यूं हैं? उन्होंने का, नहीं, ये हमारी संस्कृत हैं, हम हमेशा भारत से जुड़े रहें, शायद ये लोग उन में से हैं, जो काफी समय पहले वहाँ चले गए थे. वे अबु संस्कृति का हिस्सा बन गए हैं, वे वैसे दिखते हैं, उनकी हर चीज वैसी है, हजारों साल पहले की बात होगी, उन्हें घर की याद सता रही होगी, जब आपको घर की याद आती है, तो आप अपनी बेटी का नाम इंडिया रखते हैं, जिससे आप रोज इंडिया इंडिया बोल सकते हैं, क्योंकि मुझे अपना देश याद आ रहा है, तो वो परंपरा आज भी वहाँ है, लेकिन तब भी वहाँ उन्हों ने इसे ह इंडिया हिंडुस्तान कहा, हलाकि हमारे इस उप महाद्वीप में बहुत से राष्ट थे, तो उन्होंने इस देश को हिंडुस्तान क्यों कहा, एक बात तो ये है कि ये भागोलिक पहचान है, ये धर्ती हिमाले और इंडु सागर के बीच में स्थित है, जिसे आज हम महा सागर कहते हैं, उन्होंने इसे हिंडुस्तान कहा, हिमाले इंडु सागर के बीच का हिस्सा हिंडुस्तान है, तो जमीन से जोड़ी पहचान दी गई थी, लेकिन कोई राजनितिक पहचान नहीं थी, कोई भाशा की पहचान नहीं थी, कोई धार्मिक पहचान नहीं थी, ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि वे उन दिनों भी ये नहीं समझ पाएते कि हम कौन थे जैसे कि आज भी आप तह नहीं कर पा रहे हैं कि आप कौन हैं इसलिए आप ये सवाल पूछ रहे हैं उन दिनों भी यही सवाल जैसे आपके वाइस चांसलर ने पूछा सद्गुरु आप मेरे सवाल का उतर दे सकते हैं कि मैं कौन हूँ तो हम आज भी पता नहीं लगा पाते कि हम कौन हैं क्योंकि ये खोज की जमीन रही है कभी भी विश्वास की जमीन नहीं रही अगर आपको धर्म चाहिए मूल रूप से जब कोई कहता है मैं धार्मिक हूँ तो वे कहते हैं मैं विश्वासी हूँ है ना आईए विश्वास शब्द को समझें आप में से कितने लोगों को ये विश्वास है कि आपके दो हाथ है ऐसे सारे लोग कृपया कम से कम एक हाथ उठाए आप विश्वास करते हैं कि आपके दो हाथ है या आप जानते हैं कि आपके दो हाथ है आप जानते हैं यदि कोई आपस ये तर करे और ये सिद करने की कोशिश करे कि आपके दो हाथ नहीं है और ये बहस बहुत भेंकर हो जाए तो चेहरे पर एक थपड तब वो जान जाएगा कि आपके पास हाँ थे लेकिन आप बहुत सी चीजों में विश्वास करते हैं आप स्वर्ग में विश्वास करते हैं इश्वर में आप बहुत सारी चीजों में विश्वास करते हैं क्यों विश्वास? सिर्फ इसलिए क्योंकि आप अपने जीवन में इतने सच्चे भी नहीं बन पाए कि आप ये भी नहीं कह सकते कि जो मैं नहीं जानता वो नहीं जानता ये गंभीर समस्या है आप जो कुछ भी नहीं जानते उसके बारे में कहते मैं विश्वास करता हूँ ये बहुत इंसानियत से भरा और शांदार काम होगा अगर आप कहें कि मैं जो कुछ नहीं जानता मैं उसे नहीं जानता है ना मैं नहीं जानता एक जबरदस संभावना है जब आप इमानदारी से अपने अंदर ये कहते हैं में नहीं जानता तो जानने के लालसा, जानने के इच्छा और जानने की संभावना आपके जीवन के सचाई बन जाती है वरना हर वो चीज़ जो आप नहीं जानते उस पर आप विश्वास करते हैं जब आप विश्वास करते हैं, वो आपको आत्म विश्वास देता है। सपष्टता के बिना आत्म विश्वास होना, मानवता के साथ सबसे खतरनाग चीज घटी है। आत्म विश्वास, सभी प्रकार के बेवकूफों में आत्म विश्वास, जब आप नहीं जानते, तो कम से कम जिजक तो होनी चाहिए, है ना, जब आप इस पस्ट रूप से नहीं देख सकते, तो आप में जिजक होनी चाहिए, आप इस पस्ट नहीं देख पा रहे हैं, फिर आत्म विश्वास है तो क्या आप एक मुसीबत नहीं हुए? या तो आप खुद के लिए मुसीबत हैं या आसपा सभी के लिए? तो ये भूमी कभी भी विश्वास की प्रनालियों से नहीं जोड़ी हुई थी. ये हमेशा से खोज करने वालों की भूमी रही है. किस चीज की सत्य और मुक्ति के खोज करता. बस कल ही मैं बीचु काशी में था. अब बस देखिए, वहाँ पर सारे देश और आजकल पूरी दुनिया से लोग आ रहे हैं. किस चीज की तलाश में? मुक्ती. मुक्ती सबसे अधिक मुल्यवान रही है. इस संस्कृति में इश्वर को सबस इन लोगों की पूजा करते हैं, वे सारे लोग इस धर्ती पर किसी न किसी समय पर चले हैं, है न? और वे सूपर हीरो नहीं थे. वे आकाश से नहीं टपके, या हवा में नहीं उडएते, या पानी वगरा पर नहीं चले थे. वे भी उनहीं मुसीबतों से गुजरे थे, जि लिए राम को लेते हैं, क्योंकि वे हमेशा से राजनीतिक विवाद में रहें, वे आज भी रियल स्टेट समस्या में उल्जे हैं. 17 या 18 की उम्र में, वे अपने हग से राजा बनें, क्योंकि उन दिनों में पिता से पुत्र को ये हग मिलता था, वे एक यूवा राजकुमारी से शादी करते हैं, थोड़े ही समय में किन ही राजनीतिक परिस्थितियों की वज़े से उनको जंगल भेज़ दिया जाता है. आपके टेलिविजन पर आपने जो कुछ देखा हो, या किसी मूवी में आपने सीता राम को जंगल में हनिमून मनाते देखा हो, नहीं, उन्हें देश से निकाला गया था, जंगल जाना कोई पिकनिक नहीं है, आप में से अधिकांश लोग शायद ना जानते हों, मैं जंग से पाउं तक कीड़ों के काटने के निशान होते थे, यहाँ वहाँ, आपको कोई पहचान नहीं सकता, खास तोर से लड़कियां, जब वे दो-तीन हफ़ते के बाद आएंगी, तो आप उनको नहीं पहचान सकते, क्योंकि हर चीज सूच जाएगी, अगर आप जंगल में रह पतनी का अपहरन करके ले गए, हाँ, यही हुआ था ना, कुछ भी हो, वो एक राजा है, अगर एक पतनी चली जाए तो वो एक कोई स्थानिय समाधान खोच सकते थे, एक राजा को कई पतनियों का अधिकार है, लेकिन एक चली गई है, तो वे अपने लिए कोई दूसरी ल को नहीं पता कि श्री लंका असल में है कहाँ पर, बस वो और उनके भाई यात्रा कर रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि आप उनके यात्रा की कल्पना करें, अयोध्या से दक्षनी भारत, कोई सरल खोज नहीं है, कितने लोगों ने अपनी खोई हुई पतनी को 6000-7000 वर्ष पहले 2000 से अधिक किलोमिटर पैदल यात्रा करके खोजा होगा, कितने पुरुशों ने ऐसा किया होगा, तो वे चले और एक तमिल फौज बनाई, फिर श्री लंका गए, एक खुबसूरत शहर जलाया, एक यूद लड़ा, सैंकडों लोगों को मारा, अपनी पतनी को वापस हासिल किया, तो अगर एक आदमी को ये सब करना पड़े, तो वो महिला उनके लिए कितना माइने रखती होगी, है न, और वे उनको वापस ले आए, वो फिर से राजा बनते हैं, फिर कुछ गलत हो जाता है, तब तक वो गर्वती हैं, देखिए राजा की पतनी या रानी गर्वत लौती हैं, तो ये कोई मामली बात नहीं है, ये उस रास्ट का भविषय है, ये एक बड़ी बात है, ये कोई मामली बात नहीं है, और वे तब तक एक बड़े समराथ हो गए थे, लेकिन कुछ गड़वडी हो जाती है, और वे अपने पतनी को फिर से जंगल भेज़ देते कोई सोनग्राम नहीं, तो उनको पता नहीं कि बच्चा लड़का है या लड़के हैं या लड़कियां, ये राजा के लिए छोटी बात नहीं है, अगर वो लड़का होगा, तो राजा के भविशे के लिए हर तरह से महत्वपूर्ण है, लेकिन उनको नहीं पता, वे अपने अंजाने में वो अपने ही बच्चों को मार दे, ये सबसे बुरी चीज आपके साथ होगी, है न? उन्होंने अपने बच्चों को लगभग मार ही डाला था, उनसे युद लड़ा, उनका इरादा तो मार ही देने का था, ना जानते हुए कि वे उनके ही बच्चे हैं, सौभागे से ये नहीं हुआ, लेकिन फिर भी वे अपनी पत्नी को फिर से नहीं देख पाए, वे जंगल म ही मर गई, आप इसे एक सफल कथा नहीं कह सकते, है न, हैलो, आप इसे सफल कथा नहीं कह सकते, तो फिर हम इस आदमी की पूझा क्यूं करते हैं, इस व्यक्ति को महान क्यूं मानते हैं, सीधी सी बात है, कि जीवन ने उनके साथ जो कुछ भी किया, दूसरों के जीवन में एक भी वैसी चीज होती, तो वे तूट जाते, वे हादसों का एक सिलसिला हैं, लेकिन इन सभी बातों के बावजूद भी, वे गुसा नहीं हुए, वे परिशानी, नफरत से नहीं भरे, उन्होंने हर समय अपना संतुलन बनाए रखा, पीछे नहीं हटे, वे हर वक्त उच वेभार करते चले गए, और बस, और जब वे श्रीलंका से वापस आए, तो उन्होंने कुछ और जबरदस्त किया, रावन को मार देने के बाद, वे हिमाले में एक बरस का प्राइश्यत करना चाते थे, उनके भाई लक्षमन ने कहा, आप पागल हो गएं, आपने एक आदम सुभाव थे, उसके नौ गुन मैंने मार डाले, कोई पश्चाताप नहीं, लेकिन वो एक महान भक्त भी था, और मैंने बाकी सारी चीज़ों के साथ उस भक्त को भी मार डाला, इसके लिए मुझे तब करना होगा, क्योंकि ये वेक्ति अपने आसपास होने वाली घटनाओ से मुक्त था, दुनिया के सबसे भेंकर कष्ट उसकी और आए, वो जैसा था, वैसा बना रहा, इस आजादी को जीवन मुक्ति कहते हैं, यही वो आजादी है, जिसके लिए हम उनके सामने नतमस्तक होते हैं, इसलिए नहीं कि वो महान हीरो थे या सफल व्यक्ति थे, तो इ आपके सामने अलग-अलग परिस्थितियां फेकेगा, आप उन्हें किस रूप में बदलते हैं, यह आपका चुनाव है, है ना, तो हमने हमेशा इस संस्कृति में कहा है, आजकल लोग उपर वाले की बात करने लगे हैं, वरना इस संस्कृति में हमने हमेशा आपको बताया कि आपका जीवन आपका कर्म है, हाँ या ना, तो इसका क्या मतलब है, इसका अर्थ है आपका जीवन आपका बनाया हुआ है, उपर कोई बैठा आपके जीवन को मैनेज नहीं कर रहा है, देखे, आप एक गोल ग्रह पर हैं और ये चीज घूम रही है, आप तो ये भी नहीं जानते कि कौन सा सीरा उपर है, हलो, क्या आपको पता है कि इस ब्रह्मान में कौन सा साइड उपर है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, क्या कहीं पर लिखा है ये सीरा उपर है, तो आपको ये नहीं पता कि उपर क जीवन लेने का अर्थ ये नहीं है, कि लोग मारे जा रहे हैं, वो भी हो रहा है, वो एक अलग मामला है, लेकिन जीवन लेने का अर्थ है, कि अपना जीवन खुद बनाने के जगा आप ऊपर देख कर चल रहे हैं, हमने हमेशा कहा कि आपका जीवन आपका कर्म है आप जो बनाते हैं वही सब कुछ है जो कुछ आपके सामने आ रहा है वो आपके हाथ में नहीं है लेकिन आप इसे क्या रूप देते हैं वो 100 प्रतिशत आपके उपर है तो विचार इतना सा है कि इस संस्कृती की बुनियादी प्रकृती धर्म नहीं है ये इश्वर विहीन देश है आप इस बात को जान लें उपर कोई एक इश्वर कभी नहीं रहा है हम कुछ लोगों की पूजा करते हैं देखिए ये बिल्कुल सटीक है आज लोग कहते हैं कि तेंदुलकर क्रिकेट का भगवान है जीवन के किसी भी शेत्र में जब इनसान अधिक महानता हासिल करता है किसी सामान इनसानी स्तर से अधिक तो हम कहने लगते हैं ओ वो भगवान के समान है वो देव है यहां भगवान शब्द का इस्तमाल सबसे उची हस्ती के रूप में कभी नहीं हुआ यहां पर हमेशा उन लोगों की बात होती है जो आम तोर पर इनसानी शमता से परे महानता का प्रदर्शन करते हैं जिनको देव कहा जाता है इसलिए हमारे 33 करोड देवी देवता है आपको और अधिक बनाने चाहिए कोई समस्या नहीं है क्योंकि यह इस प्रित्वी की अकेली ऐसी संस्कृती है जो समस्ती है कि भगवान हमने बनाया है सभी को लगता है कि भगवान ने उने बनाया है इस समय पूरे देश में गनेश चतुर्थी का उत्सव चल रहा है देखिए ये एक बहतरीन उधारन है हमारे द्वारा भगवान बनाया गया हम उनको उपर रखते हैं अगले दस दिनों तक या एक महिने हमारा पूरा जीवन उनके आसपास होता है पूरी भावनाय, भजन, नृत्य, संगीत, हर चीज लेकिन जब जाने का समय आता है हम उनको पानी में विसरजित कर देते हैं हमने भगवान को बनाया, उनकी पूजा की उसका अनन लिया और उनका इस्तमाल करके खुद को उर्जा से भरा और जब सब हो गया, हमने उनको पानी में घोल दिया ये स्पष्ट रूप से दिखाता है कि हमें इस बात की समझ है कि भगवान हमारी रचना है, है न? तो यहां पर सिर्फ आध्यात्मिक प्रक्रिया रही है अनेक आध्यात्मिक प्रक्रिया है लेकिन धर्म कभी नहीं था हम मुकाबला करते वे धर्मिक बन गए जब बाहरी ताकते आई और बहुत सारा मुकाबला हुआ तो हम भी संगठित होने का प्रयास करने लगे लेकिन आप इस संस्कृति को कभी संगठित नहीं कर सकते हैं क्योंकि अगर तीन लोग हैं तो राय पाँच हैं एक ही घर में दस भगवान है तो ऐसे में आप धर्म का निर्मान कैसे करेंगे? नहीं, ये बस एक प्रक्रिया है जिसमें आप हर चीज का इस्तमाल अपनी मुक्ती, अपने मोक्ष के लिए करते हैं अपनी माताओं की बातचीत को सुनिए या आप युवा हैं, अपनी दादी मा की बातचीत को सुनिए अध्यात्मिक बाचीत नहीं, रोज की बाचीत को सुलिए तो आप पाएंगे कि इस देश में कर्म, प्रारब्ध, मुक्ती, मोक्ष, शब्दों के बिना कोई बाचीत पूरी नहीं होती है ये इस बात की लगातार याद दिलाता है कि आप जो कुछ भी कर रहे हैं आपकी शिक्षा, परिवार, व्यपार, अध्यात्मिक्ता हर चीज सिर्फ आपकी मुक्ती के लिए है हमेशा मुक्ती ही आपका सबसे उचा लक्ष है, सुर्ग्या भगवान नहीं सद्गुरू, आप हमें चिंतन और मनन करने के लिए कई सारे विचारों के साथ छोड़ कर जा रहे हैं इस अवसर पर हम आपको JNU के युवाओं के साथ आज शाम इस बहतरीन बाचीत के लिए अपना कीमती समय बिताने के लिए धन्यवाद देते हैं हम मोहित चौहान की शांदार प्रस्तुती के लिए भी धन्यवाद देना चाहते हैं मुझे विश्वास है कि हम सभी ने इसे पसंद किया और ईशा सम्स्कृती को कलरी प्रदर्शन के लिए धन्यवाद क्या मैं कुछ शब्द कह सकता हूँ? इस अवसर पर मैं बस आप लोगों को ये ध्यान दिलाना चाहता हूँ कि आप जैसा कि आपने कहा आठ हजार लोग, बावन सो शोद करता और बाकी लोग अनेक प्रकार की पढ़ाई कर रहें लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप समझें कि आप इस देश के लाखों युवाओं में से कुछ विशेश लोग हैं आपको इस विशिष्ट संस्थान में होने का विशेश लाभासिल है जिस तरह की सुविधा और दूसरी चीजें जो यहाँ पर हैं इस देश के अधिकान्श लोग ऐसी सुविधाओं के सपने भी नहीं देख पाते ठीक है? देखिए आपको यह जरूर समझना चाहिए कि जब आप युवा होते हैं तो यह सबसे जरूरी है कि जीने के जल्दबाजी में ना रहें यह खुद को बनाने का समय है क्योंकि जैसा कि मैंने पहले कहा केवल महान मानवों के निर्मान से ही महान समाज राश्ट्र और विश्व का निर्मान होता है तो यह मेरी इच्छा और आशिरवाद है कि आप सभी युनिवर्सिटी में अपने इस समय का अच्छा उप्योग करें जिससे कि आप एक सचे बेहतरीन मानव के रूप में भविश्य में मानवता के कल्यान के लिए योगदान कर सकें आपका बहुत-बहुत धन्यवाद